सादर जय सिया राम, जय माँ ललिताम्बा। आज का प्रश्न है कि ज्योतिष क्या है? ज्योतिष एक शास्त्र है। ये कैसे आया? पहले वेद आए, जब वेद आए तो वेद से उपवेद बने और उनके छह शास्त्र बने, अर्थात वेद रूपी पुरुष के छह अंगों हैं, वही हैं शास्त्र। इसमें शिक्षा है, कल्प है, निरुक्त है, व्याकरण है, ज्योतिष है और छंद है। ये छह शास्त्र हैं। इन शास्त्रों के माध्यम से हम जानते हैं कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है। जैसे शास्त्र का मतलब क्या होता है, पहले हम उसे जानते हैं। लिखा उन्होंने शास्त्रोत्तम संसनादपि, अर्थात किसी उद्देश्य विशेष से जो संपूर्ण अर्थों का ज्ञान करा दे वह शास्त्र है। अथवा शासनात् शास्त्रम, अर्थात करणीय अकरणीय कर्तव्य कर्तव्य विषयों का जो बोध करा दे वह शास्त्र है। और यही हमारे शास्त्र हैं। शिक्षा वेद रूपी पुरुष की क्या है? नासिका है। हमारे पास सुगंध है कि दुर्गंध है, इसका आभास कब होगा? जब हमारे पास नासिका होगी। कौन सी शिक्षा सही है, गलत है, कौन सा ज्ञान सही है, गलत है, जो इसका आभास कराता है वही है शिक्षा। फिर बात करते हैं दूसरा जो सवाल है जिसका नाम है छंद। छंद क्या है? छंद है पैर, कहाँ जाना है, कैसे जाना है, जो हमें लेके चलता है वहां तक, वो छंद है। हम जो बोल रहे हैं, जो लोगों को तक पहुंच रहा है हमारा, वह छंद है। एक सुर में गा रहे हैं, एक धुन में गा रहे हैं, एक धुन है, वही छंद ही है। वो एक छंद के माध्यम से प्रस्तुति है। इसमें कोई राग की स्तुति नहीं, बल्कि वो छंद है। इसके बाद बात करते हैं कल्प। दोनों हाथ ही कल्प हैं वेद के। यदि कल्प ना हो, कल्प रूपी कार्य ना हो, तो हम हम कुछ खा ही नहीं पाएंगे, कुछ पा ही नहीं पाएंगे, कुछ कर नहीं पाएंगे। जो करने की ताकत, जो करने की जिसमें क्षमता है, वो कल्प है। इसके बाद इन्होंने लिखा है कि निरुक्त को नेत्र, निरुक्त को श्रोत्र, कान कह दिया गया। निरुक्त के माध्यम से हम सुन सकते हैं, श्रवण कर सकते हैं कि हाँ हमारे आसपास ये सारी चीजें हैं। इसके बाद इन्होंने लिखा है कि व्याकरण मुख है। यदि हम कुछ बोल ना पाए, लोगों तक अपनी बात को पहचान ना करा सकें अपनी बात का, या लोगों तक हम ना उस बात को पहुंचा सकें, तो कैसा हमें लगेगा। हम कहना चाहते पर कह नहीं चाहते, कह नहीं पा रहे हैं। जो इसकी जो शक्ति बता रहा है वो व्याकरण है। कैसे कहना है, क्या कहना है, क्यों कहना है, क्या बोलें, ये जो बता रहा है ये व्याकरण है। फिर नेत्र, नेत्र का जो काम कर रहा है वो ज्योतिष। नेत्र ना हो तो कहाँ जाना, बिल्कुल अंधकार में ही दुनिया हमारे लिए महसूस होगी बिना किसी के। जो किसी का सहारा लेने की क्षमता न रखता, जो स्वयं सक्षम है, वह है नेत्र। नेत्र के माध्यम से आपको किसी की भी जरूरत नहीं है, आप आत्मनिर्भरता के तरीके से कार्य कर सकते हैं। वह नेत्र है, क्योंकि नेत्र के बिना सब कुछ अधूरा है। मान लीजिए आपको हाथ दे दिया जाए और नेत्र ना दिया जाए तो आप कैसे कोई चीज प्राप्त कर पाएंगे? नहीं। नेत्र है, हाथ ना भी है, मुख दिया है तो भगवान की कृपा से आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। वो नेत्र है। तो ये हमारे शास्त्र हैं जो हमें बताते हैं करणीय अकरणीय कर्तव्य कर्तव्य कार्यों के बारे में, कौन सा कार्य करें कौन सा कार्य ना करें, वह शास्त्र है। अतः हमें शास्त्रों का अध्ययन करना बेहद आवश्यक है और इन्हीं शास्त्रों के बीच हमारा एक ज्योतिष शास्त्र है जो अहम भूमिका के साथ और अहम चीजों को बताने की एक क्षमता रखता है। शास्त्रों का अध्ययन ना किया जाए तो फिर कोई भी चीज हम कुछ भी प्राप्त करें वो किस मतलब का, बताइए। अगर मुख ही ना हो और नेत्र ना हो तो कौन सा कार्य होगा हमसे? अतः दो को तो जानना आवश्यक है। नेत्र क्या है, इसकी उपयोगिता क्या है, और मुख क्या है, इसकी उपयोगिता क्या है, इसको जाने बिना हम इस संसार में कुछ भी करने के काबिल नहीं बनते हैं। आज के लिए इतना ही। जय सिया राम। आशा करता हूं कि आप लोगों को यह वीडियो सही होगा, अच्छा होगा और ज्योतिष के बारे में एक गूढ़ रहस्य मालूम होगा। और भी बहुत सारी चीजें आपको देने का प्रयास करेगा दास। जय सिया राम, जय मां ललितांबा।